नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, रिया चक्रवर्ती की फैमिली को सीबीआई का मिला नोटिस, रिया चक्रवर्ती के घर में मचा हड़कंप। जी हां, आपको बता दें, रिया चक्रवर्ती की फैमिली ने भी अभी तक दोस्तों सुशांत सिंह राजपूत केस में भरपूर तरीके से रिया चक्रवर्ती का ही साथ दिया और कभी भी सामने आकर के सच नहीं बताया। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे सारी सच्चाई सामने आ चुकी है और पता चल चुका है कि रिया चक्रवर्ती की फैमिली ने कौन-कौन सा झूठ बोला और कैसे सीबीआई की टीम ने अब रिया चक्रवर्ती की फैमिली से ही सच उगलवाने की ठान ली है। दरअसल दोस्तों, रिया चक्रवर्ती की फैमिली पर आरोप लग रहा था कि वो लोग रिया चक्रवर्ती का ही साथ दे रहे हैं और किसी भी तरह से सुशांत सिंह राजपूत केस में सच तो बोलना ही नहीं चाहते। लेकिन जब जांच एजेंसियों ने रिया चक्रवर्ती की फैमिली को दबोचा तो अब धीरे-धीरे करके एक-एक करके सारी की सारी सच्चाई सामने निकल कर आने लग गई है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कैसे सीबीआई ने एक बार फिर से रिया चक्रवर्ती की फैमिली को दबोचने की तैयारी कर ली है। दरअसल सीबीआई की टीम को पूरी तरह से लग रहा है कि अगर रिया चक्रवर्ती की फैमिली से ही सच उगलवाया गया तो ही सबसे ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि रिया चक्रवर्ती की फैमिली ही सारे बड़े खुलासे कर सकती है और रिया चक्रवर्ती की फैमिली ही बता सकती है कि सुशांत सिंह राजपूत के साथ क्या हुआ था और कैसे सुशांत सिंह राजपूत कमज़ोर हुए और रिया चक्रवर्ती ने सुशांत के साथ क्या-क्या किया। अब ऐसे में रिया चक्रवर्ती जहां सच नहीं बता रही है तो रिया की फैमिली तो बताएगी और इसी को ही सीबीआई ने आधार बना लिया है। यानी कि दोस्तों अब सुशांत सिंह राजपूत का जो केस है वो सुलझने के बहुत ही ज़्यादा करीब है और रिया चक्रवर्ती की फैमिली के जरिए अब हमारे सुशांत को इंसाफ भी मिलेगा और हो सकता है कि रिया को एक बार फिर से जेल के पीछे जाना पड़े। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।